हेलो एवरीवन, गुड इवनिंग। कैसे हैं आप सब लोग? आशा करती हूँ अच्छे होंगे, सुरक्षित होंगे और अपने अपने घरों में होंगे। और अभी समय शाम हो चुका है तो अब मैं जा रही हूँ खाना बनाने। तो आप लोगों के साथ ना आज दो अच्छी सी रेसिपी शेयर करूँगी। एक तो बैगन की सब्ज़ी है जो गाँव में बनता है ना, जिस तरीके से चार भाग में काट करके उसमें मसाला लगा करके बनाते हैं। कुछ लोग देखे भी होंगे और पता भी होगा और कुछ लोग नहीं भी देखे होंगे। तो वही मैं आप लोगों के साथ रेसिपी शेयर कर रही हूँ और खीर बनाने जा रही हूँ। आप लोग को सोच कर लग रहा होगा ना कि बैगन की सब्ज़ी के साथ खीर कौन खाता है। तो खीर मैं इसलिए बना रही हूँ क्योंकि आज शरद पूर्णिमा है, वो छत पे खीर रखते हैं ना कि अमृत बरसता है, वही मैं खीर बना करके रखने के लिए ही बना रही हूँ खीर। और खाएँगे भी, सुबह प्रसाद के रूप में खाया जाता है, तो इसीलिए। तो खीर बनाने के लिए देखिए चावल भी मैं धो करके रख दी हूँ तो ताकि थोड़ा सा ये फूल जाए। और दूध भी ला करके रखा हुआ है, बस तैयारी चल ही रही है। और बैगन भी इधर मैं धो करके रख दी हूँ और मसाला भी तैयार है। और दाल मैं नहीं बना रही क्योंकि सुबह जो चने की दाल बनाई थी उसका वीडियो मैं पिछले बार ही शेयर की हूँ, तो वो भी देख लीजिएगा अगर नहीं देखे होंगे तब। और चैनल पे पहली बार है और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो वीडियो के नीचे लाल कलर के बटन होगा, उसको क्लिक करके मेरे चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन की घंटी को भी लगे हाथ दबा ही दीजिएगा ताकि जितना ही वीडियो डालूँगी उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके फोन पे आ जाए और आप मेरा वीडियो सबसे पहले देख पाए। और वीडियो को देखते देखते लाइक ज़रूर कर दीजिएगा अभी ही, क्योंकि लास्ट में फिर आप लोग भूल जाइएगा। और जितना हो सके मेरे चैनल को अपने फैमिली के साथ, फ्रेंड के साथ शेयर कीजिएगा, क्योंकि मुझे आप सब लोगों की सपोर्ट की बहुत ज्यादा जरूरत है। तो प्लीज आप लोग सपोर्ट कीजिए और सब्सक्राइब करना, जैसे कि आप सबको पता है बिल्कुल कोई पैसा नहीं लगता है, कोई डाटा केवल नहीं लगने वाला है। तो प्लीज सपोर्ट कीजिए सब्सक्राइब करके। और अभी इवनिंग का ही टाइम हो रहा है तो मैं जा रही हूँ बनाने, आप लोगों के साथ रेसिपी शेयर कर रही हूँ, ज्यादा बातें नहीं करूंगी नहीं तो वीडियो ज्यादा बड़ा हो जाएगा। और पहले खीर ही बनाऊंगी क्योंकि फिर पूजा एक तरीके से पूजा वाला ही ये प्रसाद के रूप में ही बनता है खीर। तो अगर मैं सब्जी बना दूंगी तो नमकीन नमकीन एक जगह हो जाएगा, इसलिए पहले खीर बना करके और हटा लूंगी, उसके बाद सब्जी बनाऊंगी। तो और बाकी की जो भी तैयारी है मैं आपके साथ शेयर करते जाऊंगी और बनाते भी जाऊंगी।
तो गाइस सबसे पहले मैं खीर ही बनाऊँगी, तो उसी के लिए मैं पतीला चढ़ा दी हूँ। और ये एक लीटर दूध है, आधे आधे लीटर का दो पैकेट फुल क्रीम है, तो उसको मैं चढ़ा दे रही हूँ गर्म होने के लिए। और जब दूध में अच्छे से उबाल आ जाएगा तो उसके बाद ही चावल डालेंगे। और दूध डालने के मतलब दूध डाल रही थी तभी उसी समय छोटी गिलास है, ज़्यादा बड़ी गिलास नहीं है, छोटी ही गिलास है, उसी से मैं एक गिलास बस पानी डाली हूँ। और ये थोड़े से ड्राई फ्रूट्स है, काजू, बादाम और मखाने और किशमिश, सॉरी बादाम नहीं था, नारियल था, तो नारियल को मैं वैसे ही काटूंगी। और ये देखिए मैं आपको बता दे रही हूँ कि जैसे ही दूध में उबाल आ जाए तो चावल जो धो करके रखा उसको डाल देना है। और चावल धोने के बाद इसको चलाते रहना है जब तक अच्छे से उबाल ना आ जाए चावल डालने के बाद, नहीं तो चावल नीचे तले में चिपकने लगेगा। और मेरा थोड़ा सा चिपक गया था जब मैं आपको ड्राई फ्रूट्स दिखा रही थी तब, तो फिर मैं उसको चम्मच से हटा दी हूँ। मखाने को नहीं काटेंगे, बस नारियल को काटेंगे और काजू के दो दो टुकड़े करेंगे।
और यहाँ पे दीपिका को चलाने का शौक कर रहा था, इसको कुछ ज़्यादा ही मन करता है किचन में घुसने का। तो यही खीर चला रही थी दीपिका कि मम्मी मैं चला दे रही हूँ, चिपक न जाए, मगर चिपक इस टाइम नहीं चिपक रहा था क्योंकि मैं उसमें अच्छे से उबाल आने के बाद ही हटी थी वहाँ से। और फिर उसके बाद नारियल मैं पहले डाल दे रही हूँ कटा हुआ और मखाने। जैसे ही आधा चावल पक जाए मतलब लगे आपको कि ये पचास परसेंट तक पक चुका है, तब हम इसमें नारियल और मखाने डाल देंगे, क्योंकि नारियल और मखाने थोड़े से हल्का सा हार्ड होता है और पकने में टाइम भी लगता है इसीलिए। और अब देखिए खीर अच्छे से पक भी चुका है तो इसी समय मैं यहाँ पे लास्ट में किशमिश और दो हरी इलायची और जितना मीठा रखना है उसी हिसाब से चीनी डाल देंगे। और अब इसको ना तो खौलाने की ज़रूरत है और ना कुछ, बस अच्छे से सबको मिक्स कर लेंगे और हमारी खीर बन करके तैयार हो जाएगी। और अब ये देखिए दूसरी रेसिपी, पहली रेसिपी तो मैं आप लोगों को बता दी और दूसरी रेसिपी है जो गाँव के तरीके से मैं आपको बैगन की सब्ज़ी बनाना बताऊँगी। और ये बैगन की सब्ज़ी जो लोग बैगन नहीं भी खाते होंगे, जिनको खाना नहीं भी पसंद होगा, उनको भी पसंद आएगा। और हो सकता है कुछ लोग ये रेसिपी पहली बार भी देख रहे होंगे और कुछ लोग मतलब खाए भी होंगे। अभी तो ऐसे कोई ज़्यादा लोग मेरा वीडियो नहीं देखते हैं। तो ये ये वाली जो बैगन की रेसिपी है, इसका हम डंठल पूरा नहीं हटाएँगे, आधा डंठल रख लेंगे और इसको अच्छे से धो लेंगे, साफ़ कर लेंगे। और इसके बाद बीच से एक टुकड़ा में कट कर देना है बीच से, जो थोड़ा ज़्यादा लंबा बैगन हो, अगर छोटी है तो बीच से कट करने की कोई ज़रूरत नहीं है। और इस तरीके से इसको चार भाग में काटना है, आप लोग देख सकते हैं। अलग नहीं करना है, कोई भी भाग अलग नहीं करना है, इसमें जुड़े हुए ही रहने देना है। और इसको चार भाग में इसी तरीके से कट कर लेंगे और साफ भी कर लेंगे जहां आपको लगे, और अच्छे से देख करके बैगन को काटना है, क्योंकि बैगन में कीड़े भी होते
इस एक नज़र इस मसाले की तरफ़ भी डाल लीजिए। ये है सब्ज़ी, इसी सब्ज़ी की जो बैगन के हम बनाएँगे, इसका मेन मसाला है। इसमें दो चम्मच छोटी राई है। राई आप चाहे काली वाली ले लीजिए या पीली वाली ले लीजिए, दोनों चलेगा। और दो जो लहसुन की गांठ नहीं होती है, वो छोटी छोटी दो गांठें लहसुन की और राई की जो क्वांटिटी है थोड़ा ज़्यादा करके ही लीजिएगा, वो ले लेना है। और एक छोटी चम्मच से ही जीरा साबुत ली हूँ और एक इंच अदरक का टुकड़ा। ये सारे मसाले को अच्छे से पीस पीस लेना है बारीक करके। और अभी इसमें और मसाले जाएँगे और नमक जाएगा, वो भी मैं आपको दिखाती हूँ।
और अब इसी मसाले में मैं कुछ सूखे मसाले मिक्स करूँगी और नमक। तो सबसे पहले मैं स्वाद के अनुसार नमक ले ली हूँ और आधी चम्मच हल्दी का पाउडर और दो चम्मच धनिए का पाउडर और एक चम्मच लाल मिर्च का पाउडर और आधी चम्मच आमचूर का पाउडर। यही मसाले हमें इसमें मिक्स करना है और ये सारे मसाले डाल करके और इसको अच्छे से आमचूर का पाउडर ज़रूर डालिएगा, इससे टेस्ट काफ़ी अच्छा आता है। और इन सारे मसालों को अच्छे से मिक्स कर लीजिए। मैं तो हाथ ही से मिक्स कर ले रही हूँ, अगर आप हाथ से मिक्स करना नहीं पसंद करते चम्मच से मिक्स कर सकते हैं।
तो ये देखिए मसाला अच्छे से मिक्स हो चुका है और अब मैं इसको बैगन में भरकर दिखाऊँगी कि कैसे भरना है। तो बैगन लेना है जो कटा हुआ है और उसको इसी तरीके से अच्छे से मसाले, मसालों को अंदर लगा देंगे। बैगन के अंदर जब हम चार भाग में कट किए हैं उसके अंदर सारे भाग में अच्छे से मसाले लगाएँगे। ये देखिए इसी तरीके से लगाना है एकदम अच्छे से, ऐसे नहीं है कि बस थोड़ा थोड़ा सा उसको टच करना है, अच्छे से मसाला लगा देंगे इसके अंदर। और अगर आप चाहें तो मसालों में नमक पहले टेस्ट कर सकते हैं, क्योंकि एक बार भरने के बाद अगर आपको फीका लगे तो थोड़ा सा नमक और मिक्स कर दें। और इसी तरीके से सारा बैगन को हम भर के तैयार कर लेंगे। और चैनल पे अगर आप पहली बार आए हैं तो मैं आप लोगों से विनती करती हूँ कि प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा। गाइस, मेरा आप लोगों से निवेदन है कि वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा, थोड़ा सा देख करके मत छोड़िए। और इसी तरीके से सारे बैगन भर करके तैयार हो चुका है। ये देखिए, एकदम ही गाँव के तरीके से है। गाँव में अधिकतर यही सब्ज़ी बनती है और काफ़ी टेस्टी भी लगती है और ये दाल चावल के साथ खाई जाती है ये सब्ज़ी। और मसाला थोड़ा सा बच चुका है तो उसको भी हम आगे यूज़ करेंगे। अभी मैं आपको बताती हूँ। और देखिए, कढ़ाई में चढ़ा दी थी और उसमें सरसों का तेल डाली हूँ और बस जीरा, सॉरी जीरा नहीं, राई डाली हूँ। मैं बार बार भूल जा रही हूँ क्योंकि वीडियो बनाए हुए काफ़ी दिन हो गया ना, तबीयत अभी ख़राब चल रही है, मैं आपसे पहले ही बताई थी, इसी वजह से थोड़ा लेट भी हो रहा है वीडियो में जाने में, क्योंकि एडिट ही नहीं हो पा रहा है तो कैसे जाएगा। और सारा बैगन इसी तरीके से डाल देंगे। अगर आपको लगे कि एक बार हम इसको नहीं फ्राई कर सकते, जिस तरीके से करेले फ्राई करते हैं ना, दो दो चार या तीन तीन चार चार करके, उस तरीके से आप भी इसको फ्राई कर सकते हैं। और जैसे ही बैगन हम डाल देंगे तो एक मिनट या दो मिनट के लिए उसको कुछ भी नहीं करें, आप धीमे आंच पे उसको अच्छे से पकने दें। उसके बाद ही इसको इसी तरीके से आराम आराम से प्यार से पलट दीजिएगा। और ये काफ़ी जल्दी सब्ज़ी बन करके तैयार हो जाती है। आपको बस देखने में ही लग रहा है कि इसमें ज़्यादा ताम झाम है, मगर कोई ताम झाम नहीं है। मगर इस तरीके से जब आप सब्ज़ी बनाते हैं ना तो आपके घर में बच्चे भी खा लेते हैं। मेरे घर में भी बच्चों को भी पसंद है, ये लोग खा लेते हैं। और जब भी मैं बैगन लाती हूँ तभी ये यही सब्ज़ी बनाने के लिए भी बोलते हैं। और ये कोई ज़रूरी नहीं, आप कोई सा भी बैगन से बना सकते हैं, छोटे वाले से भी बना सकते हैं, जो बस गोल वाला जो बैगन होता है जिससे हम भरता बनाते हैं उससे नहीं बन पाएगा। और मैं थोड़ा सा ना इसमें नमक डाल दी हूँ, क्योंकि मुझे लग रहा था कि बैगन में थोड़ा सा नमक कम हो जाएगा, इसी वजह से मैं थोड़ा सा ऊपर से नमक डाल दी हूँ। और जो मसाले बच गए थे उसको भी मैं डाल दी हूँ साइड में, ताकि उसी के साथ मसाले फ्राई हो जाएँगे। और उसके बाद फिर से ढक देना है। तो इसी तरीके से ढक ढक करके और पलटते हुए इसको अच्छे से भून लेना है, बैगन को अच्छे से पका लेना है। और अभी आपको देख करके खुद ही पता चल रहा होगा कि बैगन अच्छे से गल भी गया है और खूब अच्छे से पक भी गया है, क्योंकि मसाला बिल्कुल भी कढ़ाई में नहीं चिपक रहा है और अच्छा सा कलर भी आ चुका है। आप इसको चाहें तो ऐसे भी खा सकते हैं रोटी पराठे के साथ या दाल चावल के साथ साइड में रख के खा सकते हैं, मगर मैं इसमें ग्रेवी वाला बना रही हूँ तो उसी के लिए मैं पानी डाल दे रही हूँ। तो पहले थोड़ा सा पानी डाल लेना है और उसको अच्छे से मिक्स करेंगे। उसके बाद अगर लगे कि कम है, इसको ज़्यादा पतला नहीं बनाते हैं इसका ग्रेवी, थोड़ा गाढ़ा गाढ़ा इसका ही ग्रेवी बनता है, पतला नहीं बनता है तो उसी अनुसार आप बना लीजिए। अगर आपको ग्रेवी वाला ना पसंद हो तो आप सूखा भी बना करके खा सकते हैं। मगर एक बार अभी तक इस तरीके के रेसिपी आप नहीं ट्राई किए हैं ना तो गाँव के तरीके से भी बना करके एक बार ट्राई कीजिएगा, आप लोगों को बेहद पसंद आएगा और आप लोग खूब इंजॉय करके खाइएगा। और ये देखिए सब्ज़ी बन करके तैयार हो चुकी है और देख सकते हैं आप लोग कितनी गाढ़ी इसकी ग्रेवी है, देख करके ही पता चल रहा है। मैं गैस का फ्लेम बंद कर दूँगी क्योंकि सब्ज़ी बनकर तैयार हो चुका है। और अब मैं आ गई थी अंदर वाले कमरे में, खीर देख लीजिए कितना गाढ़ा हो गया है, क्योंकि मुझे खीर ना एक कटोरी में निकाल करके और देना है हस्बैंड को, क्योंकि वो छत पे जा कर के रख आएँगे, जैसे कि मैं पहले ही बता चुकी हूँ कि शरद पूर्णिमा जिस दिन था उसी दिन का वीडियो है। और खीर कटोरी में मैं निकाल दी हूँ और ये आटा चानने वाली जो छन्नी है उसी से ढक करके छत पे रख देंगे। और तब तक वो गए थे छत पे, तब तक मैं इधर खाना निकाल ले रही हूँ। और ये देखिए एक कटोरी में जो चने की दाल जो तड़के वाली मैं इसका भी रेसिपी मैं शेयर की हूँ, नहीं देखे हैं तो ज़रूर देखिएगा, काफ़ी टेस्टी लगती है। और सब्ज़ी कितनी सुंदर लग रही है, बन करके तैयार हो चुकी है। तो उम्मीद बस इतना ही करती हूँ कि आप लोग वीडियो पूरा देखे अगर नहीं देखे हैं तो फिर से चला करके देख लीजिएगा। और सब्सक्राइब नहीं किए तो सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा और लाइक भी कर दीजिएगा।